एक लहर रहती थी चुनाव में, कह रहे थे मोदी लहर है, या दस साल की जो सरकार जब चल जाती है तो एक इनका एंटी इनकम्बेंसी की बात आती है। क्या तालमेल इस दोनों में आप देखते हो, क्या स्थिति?
देखिए, हमको तीन चुनाव को देखना होगा। 2014 के चुनाव को देखिए, 2019 को चुनाव को देखिए और 2024 के चुनाव को देखिए। 2014 का चुनाव Congress गवर्नमेंट, जो यूपीए की गवर्नमेंट चल रही थी, उसकी एंटी इनकम्बेंसी पर लड़ा गया था। और भारतीय जनता पार्टी या उससे जुड़े हुए बहुत सारे संगठन, उसमें अन्ना हजारे का भी नाम आता है, इन सारे लोगों ने मिल करके Congress पर इतने आरोप लगाए कि इससे भ्रष्ट दुनिया में कोई पार्टी नहीं होगी। लेकिन दुर्भाग्य ये है कि हम लोगों ने जब डेटा देखा तो पता चला कि इनमें से किसी एक को सजा नहीं हो पाई, सारे लोग बरी इसी सरकार में हुए, इसी दस साल में हो गए। तो 2014 का चुनाव तो इस मुद्दे पर लड़ा गया था, 2019 का चुनाव पुलवामा पर लड़ा गया था। नहीं तो भारतीय जनता पार्टी की जो सिचुएशन है वो आप समझ सकते हैं। केवल राम का नाम लेने से कोई पार्टी, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो या Congress पार्टी हो या Samajwadi Party हो, चुनाव नहीं जीत सकती है। अगर जीत सकती थी तो 22 जनवरी को जब मोदी जी ने Ram Mandir का उद्घाटन किया और उसके बाद पूरे देश भर से लोगों को बैठा करके गाड़ियों में, ट्रेनों में विधायक और सांसद हजारों लोगों को लेकर के आए Ram Mandir का दर्शन कराने के लिए। ये सब कुछ हुआ, लेकिन उसके बाद मैं खुद भी नहीं समझ पा रहा हूं कि ये माहौल क्यों बदल रहा है। जितना ज्यादा प्रचार आप करेंगे उतना ही ज्यादा, एक शेर है, काम की फिक्र करो, फिक्र का जिक्र करो, काम करो या न करो।